मैं तो दिल्ली में रहता हूँ और रेडियो फीजी बहुत, रेडियो फीजी रोज सुनता हूँ।
रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन।
नमस्कार फीजी, Samachaar Darshan के साथ मैं हूं कृतिका कुमार। फीजी में पिरामिड स्कीम गैर कानूनी है। Minister for Commerce and Trade Faiyaz Koya ने कहा, अगर किसी को इसमें भाग लेते या फिर इसे ऑर्गेनाइज करते पाया गया तो उन्हें चार्ज किया जाएगा। कोया ने कहा है कि लोग फिलहाल मुसीबतों का सामना कर रहे हैं, ऐसे में लोगों को धोखा नहीं देना चाहिए। कोया का कहना है कि ग्रुप्स को नेम किया गया है जो ऐसा करते हैं। मिनिस्टर का कहना है कि लोग इस स्कीम के जरिए पैसे गंवा रहे हैं। एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने टेंजी सीमेंट और पैसिफिक सीमेंट लिमिटेड को प्रोहिबिशन नोटिस इशू किया है। Permanent Secretary for Environment Joshua Wycliffe का कहना है कि लामी रेसिडेंट्स ने दोनों कंपनीज को लेकर शिकायत की थी, जबकि वे एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट्स का पालन नहीं कर रहे थे। वाइक्लिफ ने कहा है कि माना जा रहा है कि जो डस्ट फैक्ट्री से निकलता था वो स्टैंडर्ड्स को मीट नहीं करता था। दोनों कंपनीज को पहले भी नोटिस इशू किया गया था। फीजियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ने एक बार फिर इस बात को स्पष्ट किया है कि सरकार कंपनी को जो पैसे देते हैं वो सर्विस फी है, ना कि ग्रांट है। कंपनी ने इंटरनेशनल फाइनेंसिंग रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड को अडॉप्ट किया है, जिसके चलते गवर्नमेंट ने एफबीसी को एजुकेशनल और कल्चरल प्रोग्राम्स के लिए सर्विस फी को भरा है। एफबीसी द्वारा कई बार एक्सप्लेनेशन के बावजूद कुछ ऑपोजिशन एमपीज फी को ग्रांट कहते हैं। एफबीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव का कहना है कि कंपनी ने 2006 में आईएफआरएस को अडॉप्ट किया था। फीजियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन कुछ स्टेट ओन्ड एंटिटीज का हिस्सा है, जिनकी सराहना संसद में की गई थी। और खेलकूद के खबरों में नंद्रोगा फुटबॉल कोच रमेश शर्मा का मानना है कि साइड में काफी सुधार हुआ है। शर्मा ने कहा है कि रविवार को साइड ने बा के खिलाफ अच्छा परफॉर्म किया था। हार के बावजूद नंद्रोगा अपने परफॉर्मेंस से खुश हैं। और ये थे आज के मुख्य समाचार। इन खबरों के लिए आप रेडियो फीजी 2 और मिर्ची एफएम भी सुन सकते हैं। शुभ रात्रि।
Bula! Na yacaqu o Noa, i Lautoka, dau taleitaka na Bula FM, baleta ni naba dua ena sere.
Bula FM, naba dua ena sere.